हलो फ्रेंट्स सब्सक्राइब कीजी फूटीन वी चैनल को और लेटिस्ट वीडियो देखने के लिए बैल आइकन को भी दवएए हलो फ्रेंट्स आज मैं आपके लिए आलू का पराठा बनाने चाहरे हूँ आलू का पराठा खाने के अंदर बहुत अरीक लज़गी सकता है और ये सब को बहुत अरीक पसंद होता है तो लेक्स गैट स्टाटेड आलू का पराठी बनाने के लिए हमें इन चीजों के आवशिक्ता हूँ है सबसे पेड़े मैंने आलू लिए है उन्हें मैं बॉइल कर लिया है और उसका छीलता है उन्हें उतार लिया हूँ उसके बाद मैंने लिए हारी मिर्ची जिसे भी मैंने बारिक काड़ रखाया हरा धनिया पोदीना नीम्बू का रस अगर आप चाहें तो अमचूर पाउडर के भी खटाई दे सकती हूँ अच्वाण अचवान डालने से हमें गेस होती है इसलिक अच्वान डालती हूँ और और काला नमक गरण मसाला आता जो कि मैंने गूर्दने के लिए है और मसाले तारही में से जो भी मसालों की जर्वत होगी मिर्ची धनिया अधी इन सब के अब मैं सबसे पहले आटे को गूर दो को सबसे पहले मैंने आटे के अंदर नमक डालूंगी नमक डालने के बाद आप इस आटे के अंदर गी या तेल किसी का भी मोन दे सकते हैं इसे मैंने या पे गी लिया मैं इसका अच्छी तरह से इसके अंदर मोन दे के इसका आटा को ज सबसे पहले हम आलो को लेंगे आलो को लेने के बाद आप इससे चम्मच की साइसर से अच्छे से मैश कर लिए इस तरह से आप आलो को अच्छे से मैश कर लिए हर एक आलो आपको अच्छे से मैश होना चीए तभी हमाला मसाला अच्छी तरह से बल पाएगा ऐसे मैंने आलो को लाल मिर्च पाउडर ये भी आप दो टेबल इस्पून रे लिजे हरा धनिया हरी मिर्च जो कि मैंने बारिक खाड रखी दी पोधीना पाउडर जो कि मैंने काड रखे ले पोधीने को हरा धनिया नामक काला नामक काला नामक एक शोड़ा टेबल इस्पून अजवाइण वा टेबल इस्पून गरम मसाला वकाला निम्म अ्यराञ वाव जोगाउड़ाश हम निपऴ कारास को अच्छी से मिक्स करaltsumbs to the जो अच्छी से एस अउसी कि अदू साज़ा टो आज मिला डोई है पीडिवें से आटे की लोई बनाएगे अदो ऐब किना तनिपनी नीमू के शुइप में लोई बनाएगी यहां डोई और श्रक्म रिस लोई बणकृ तइयार हो चुक है अब मैं इसके हऊपर आटे के कुछ बलो भदघर के नहीं ले डिए अने अब मैं इसको हाथ से इ स्ष मेले और अप्रार शेप में हल्की हाथ से बेखने कि अःडिक दी हैा अज़े यह उसके अभास रो जगार चेलिए वक्रीजित अब पसकोफेट आंपए उन thorough K hoping क्रेश कर दूल से अरू का मसा़ नहु अज़त कर लों अब ऐसके चालो किनारे ऐसे राउं राउं शेफ के ओडर पकड़के उपर की तरफ दिया हुए इस तरह से आप उपर की तरफ बिए ढ़की इस तरह से भूर दीचे़ जिससे कि हमारा मसाला है वो चालो तरफ फेल जाएंगा आटो से आप अची तरफ इसे त्रह जाएँ अब आटे की पलोधन लिजे और इसे वें लिए टीमिन आटे की पलोधन लेदी हैं अब मैं इसको ख़लक इयालो से पहिना स्टाल container ये मेली अलू का प़ाठा बनकर तयार हो चुकाए अब मैं इसको तवे पर सेखने की लिए हम्हार थी बें अब उसको तवे पर सेखने की लिए अब आँ सबस्के है अब हमारे पूरी एक तरफ से जैसे कि आप देख सकते हैं तो सिख चुकी है अब हम इसके उपर घी लगाई भी अच्छे से अच्छे से आप इसके उपर बीटो स्प्रेट कर देजिए और उसे दूसी तरफ से भी सिख नेदेजिए अब हमारा पराथा एक तरफ से सिख चुका है तो हम इसे उसी तरफ से पड़ रहे हैं आप इसके उपर अच्छे से बेटल को दगाईए तब हमारा पराथा पुरकुरा होगा और खाने के अंदर भी टेस्टी रहे हैं आदू का पराथा आप कभी भी खा सकते हैं इसकोई प् अच्छे से मैंने इस तरह से इसको सीख लिया तो अब ये कुड़कुरा हो जाएगा अब ये देखिए एक दम गोर्ण रावकरा का पूची करें और ये अच्छे से चाल्वकरा से सिख लिए आप इस आपके पराथा को बनाईए और मुझे बनाईए आपका पराथा कैसा अपना इसको ब्लै अपना इसको श्रील क करनोगी और क्लिक्टंकी को रवगे से नीचे उतार जा है कुआ हमारा आलू का पराधा बनकर तयार हो चुका आप इसको गर्मा गर्म दही के साथ चार के साथ खाईए बहुत अधिक टेस्टी लगता है अलू पराटिगी रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए और मेने चैनल को सबस्क्ताइब